कहते हैं अकल न क्यारी उपजे और प्रेम न हाट बिकाए, कुछ वैसा ही हुआ है। भारत ने राफेल में एक बड़ा दिमाग लगा दिया है और फ्राँस के सामने रख दी है बड़ी मांग। 7 देशों में अब राफेल बिकेगा और प्रॉफिट भारत को होगा। जानेंगे भारत ने ऐसा कौन सा दिमाग लगाया है। तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तानी प्लेनों को ये क्या होने लगा, सब धराशायी क्यों होने लगे, एक दिन का उड़ान भी नहीं उड़ सकते हैं। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अचानक से IMF के द्वारा जब कर्ज की शर्तें रखी गई तो सऊदी अरब और China ने मदद कर दिया पाकिस्तान का, और इसका जो फंड था वो फंड बढ़कर 8 बिलियन डॉलर हो गया। पाकिस्तान का जैसे ही फॉरेक्स रिजर्व डबल हुआ, मानो कि खुशी से झूम उठा पाकिस्तान। हालांकि ये लोग, मैंने पहले भी कहा है, बड़े हल्के लोग हैं, ये बड़ी खुशी से तुरंत छोटी छोटी बातों पे खुश हो जाते हैं और बहुत जल्दी ये धराशाही भी हो जाते हैं, दुखी भी हो जाते हैं। तो हुआ यही कि 9 बिलियन डॉलर पाकर पाकिस्तान बड़ा खुश हुआ और खुश होने के साथ ही समस्या भी सामने आकर खड़ी हो गई, क्योंकि आपको बता दें कुछ ही दिनों में पाकिस्तान को एक बड़ा पैसा कर्ज के तौर पर लौटाना भी है। 4.2 बिलियन डॉलर तो इनमें से पहले कर्जे के हैं और 4 पहले से जो थे वही हैं। पर अभी समस्या ये हो गई है कि पाकिस्तान को जहां बहुत सारा पैसा कर्ज के तौर पर चुकाना है और ये करीब 100 बिलियन डॉलर का कर्जा है जिसे पाकिस्तान को चुकाना है, तो वहीं दूसरी तरफ हालात ऐसे बन रहे हैं कि जो पैसा फॉरेन रिजर्व में आया है पाकिस्तान उसे कहाँ लगाए समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ इतनी बड़ी बड़ी समस्याएं मुंह बाकर खड़ी हैं कि उसे खुद ही समझ में नहीं आ रहा है। इस वक्त पाकिस्तान की जो एयरलाइंस है उस एयरलाइंस में कम से कम 600 बिलियन पाकिस्तानी रुपए की ज़रूरत है और सबसे बड़ा लॉस 600 बिलियन पाकिस्तानी रुपए का इसी सेक्टर में देखा जा रहा है। कहा तो जा रहा है कि सबसे पहले तो सऊदी अरबिया ने कहा है कि हमें 50 मिलियन डॉलर तुरंत दो, क्योंकि तुमने हमारे ऑपरेशन इस्तेमाल किए थे और जून 30 तक में पेमेंट करना था, जो अभी पेमेंट नहीं हो पाया है। उसके अलावे कहा जाता है कि पाकिस्तान की जो एयरलाइंस है PIA, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बकाया है टैक्स का भी, यानी सरकार को भी इन्होंने बहुत सारी चीज़ें नहीं दी है। अब जिस तरीके के हालात हैं, ऐसे में पाकिस्तानी एयरलाइंस बिना फंड के अब एक दिन भी नहीं चल सकती है। इसके पास के सारे पैसे ख़त्म हो चुके हैं। सिंगल डे भी ये बिना फंड के चलने लायक नहीं बची है। माने कि IMF का पैसा अब इधर भी जाएगा। ये तो वही बात हो गई, अंधा आगे रस्सी बांटे और पीछे बछड़ा खाए। समस्याएं इतनी ज़्यादा हैं कि कुछ भी इस वक्त हल करता हुआ पाकिस्तान नहीं देख पा रहा है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने राफेल पे लगा दिया है बड़ा वाला दिमाग। वैसे आपको बता दें, हाल फिलहाल में राफेल की चमक दुनिया भर में फैल रही है। राफेल को बड़े बड़े नए ऑर्डर मिल रहे हैं। यहाँ तक कहा जा रहा है कि अपनी नेवी के लिए भारत फिर से राफेल विमानों को सेलेक्ट कर रहा है। 14 जुलाई की ये खबर है जो दसॉल्ट एविएशन यानी कि फ्राँस की जो राफेल कंपनी है उसकी वेबसाइट खुद ये कह रही है कि भारत राफेल विमानों को खरीद रहा है। कहा जा रहा है कि भारत 26 और राफेल खरीदेगा जो नेवी के वर्जन होंगे। तो वहीं आपको बता दें, सिर्फ यही नहीं, बहुत ज़्यादा राफेल पॉपुलर हो रहा है कई देशों में, जैसे कि इंडोनेशिया ने भी 18 राफेल का ऑर्डर दिया है, तो वहीं UAE ने भी 80 राफेल का ऑर्डर दिया है। ये बड़ी बड़ी संख्याएं आप देख सकते हैं। 19 बिलियन डॉलर का डील किया UAE ने। हालांकि यहाँ पर एक बड़ी कहानी हुई थी, F-35 की डील होनी थी, लेकिन F-35 की डील की जगह राफेल की डील हो गई। 80 विमान UAE खरीद रहा है और ये खरीद रहा है राफेल विमान को। भारत के राफेल खरीदने के बाद दुनिया भर के देश भी राफेल विमानों पर टूट पड़े हैं। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि राफेल कितने सारे देशों में बहुत तेजी से बिकेगा। अब यहाँ पर भारत ने इस्तेमाल कर लिया है एक तगड़ा वाला दिमाग। हालांकि ये भारत की ज़रूरत भी थी, पर भारत की ज़रूरत के साथ साथ ये भारत के लिए एक बड़ा अच्छा मौका है। भारत ने दरअसल फ्राँस के सामने एक शर्त रख दी है, हम भी फ्राँस से राफेल विमानों को बड़ी संख्या में खरीद रहे हैं, इसलिए हमारे शर्त को फ्राँस मानेगा भी। ये बात भी बिल्कुल सही है। भारत ने ये कहा है फ्राँस को कि देखो, हम चाहते हैं कि जैसे हमने अपने सुखोई 30 जो हमारा विमान है, इसको हमने ऐसा बना दिया है कि अब सुखोई 30 से हम ब्रह्मोस मिसाइलों को भी फायर कर सकते हैं, अस्त्रा मिसाइलों को भी फायर कर सकते हैं और लगभग हम सारी मिसाइलों को फायर कर सकते हैं। आपके राफेल में हमें यही सारी चीज़ें चाहिए, यही खूबियाँ चाहिए। जिस तरीके से हमने सुखोई 30 MKI को बना दिया है कि अब हम इसे हर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आपका राफेल विमान भी ऐसा होना चाहिए कि हम जब चाहें, जिस मिसाइल को चाहें, अपने स्वदेशी मिसाइलों को इसमें लगा सकें और इससे फायर कर सकें। खास तौर पर हमें चाहिए साव विमान, साव विपन जो इसमें लगे। अब साव क्या है ये आप जानते ही हैं। ये वो स्पेशली वेपन्स हैं जो ग्राउंड लेवल पर इंस्टॉलेशन को तबाह करते हैं। 150 kg के ये स्मार्ट वेपन माने जाते हैं, जिनको छोड़ने के बाद एयरफील्ड में यानी सतह पर जो रडार, बंकर, ट्रक, रनवे, ये सारी चीज़ें तबाह हो जाती हैं। इन्हें ही कहा जाता है साव वेपन। ये खास तौर पर तबाह करने के लिए ही इनका इस्तेमाल होता है। तो भारत चाहता है कि भारत ने साव वेपन तो बना लिया है, अब ये सारे वेपन राफेल में भी इस्तेमाल हो सके, इसलिए राफेल के ढांचा को परिवर्तित कर दिया जाए। भारत की ये मांग अपनी जगह पे एकदम उचित है और फ्रांस इस मांग को मानेगा भी, ये बात भी तय है। लेकिन अब जो 7 देश हैं जो राफेल विमानों को खरीद रहे हैं, समझ लीजिए उनके घर में भी बड़े आराम से भारत घुसा, क्योंकि अब इन विमानों में अगर ये क्षमता होगी कि भारतीय मिसाइलों को ये धारण कर सकते हैं, तो इसका मतलब है कि भारतीय मिसाइल और भारतीय हथियारों को दुनिया भी खरीदनी चाहेगी। भारत अपने रक्षा सौदे के लिए कितना ज़्यादा आक्रामक है वो आप ऐसे अंदाज़ा लगा लीजिए कि भारत ने 16,000 करोड़ का एक्सपोर्ट कर दिया है। भारत के लिए एक और नया अवसर खुल रहा है। वैसे आपको क्या लगता है, भारत सही रास्ते पर जा रहा है या नहीं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।